corona के चलते बंद विद्यालय गरीब माँ बाप की परीक्षा लेने के लिए आमदा हो गए। एंड्रॉयड मोबाइल के अभाव में बच्चों को पढ़ाने का जिम्मा खुद पढ़ाई करने वाली मिर्जापुर की दो सहेलियों ने उठा लिया। गंगा नदी के तट पर ही उनकी क्लास चालू हो गई। दो बच्चों से आरंभ हुई क्लास में अब करीब 22 बच्चे हैं। गरीबी के बावजूद अपनी पढ़ाई जारी रखने पर बच्चों ने कहा, थैंक्स दीदी। संकट के चलते देश भर के स्कूल कॉलेज बंद चल रहे हैं। कुछ स्कूल कॉलेज तो ऑनलाइन शिक्षा अपने बच्चों को दे रहे हैं, लेकिन गरीब बच्चों के पास मोबाइल और इंटरनेट का पैसा न होने से उनकी पढ़ाई बाधित हो रही है। मिर्जापुर जिले में गरीब बच्चों की शिक्षा को लेकर दो सहेलियों ने नजीर पेश की है। दोनों ने गंगा नदी के घाट को ही पाठशाला बना दिया है। शिखा मिश्रा और पूर्णिमा सिंह करीब डेढ़ माह से प्रतिदिन घाट पर गरीब बच्चों को निशुल्क शिक्षा दे रही है। इन दोनों सहेलियों के घाट पर पहुंचने से पहले बच्चे इंतजार करते रहते हैं। इन गरीब बच्चों की रुकी हुई पढ़ाई को आगे बढ़ाने का काम कर रही इन सहेलियों के जज्बे को हर कोई सलाम कर रहा है। बच्चों को सिलेबस के अलावा सामाजिक ज्ञान बांट रही सहेलियों का मानना है कि शिक्षा सभी का अधिकार है। गरीब बच्चों को ऑनलाइन शिक्षा का लाभ नहीं मिल पा रहा था, लिहाजा एक मुहिम चलाया गया। लोगों के सहयोग से मनोबल बढ़ रहा है।
घर पे।
वो लॉकडाउन चल रहा है, स्कूल बंद है, इसलिए गरीब हो गए हम। और दीदी लोग, मेरी सिस्टर लोग आके पढ़ाती है। हम लोग के पास पैसे नहीं थे, मोबाइल भी नहीं है।
इस समय लॉकडाउन चल रहा है, जैसा कि गरीब बच्चों के पास फ़ोन नहीं है और वो नेट नहीं करा सकते तो फिर वो ऑनलाइन पढ़ नहीं पा रहे हैं। और हम लोग भी इस समय फ्री हैं और हम लोग भी अपनी पढ़ाई करते हैं, उसके बाद हम लोग शाम को फ्री होते हैं तो इन बच्चों को यहाँ पे पढ़ाते हैं, जिससे इन बच्चों की भी पढ़ाई रेगुलर चल सके।
एक्चुअली मैं भी बाहर पढ़ती हूँ, बी एच यू में मैं एम ए कर रही हूँ एंथ्रोपोलॉजी से। लेकिन अभी लॉकडाउन के चक्कर में बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिनके पास पैसे नहीं हैं और उनके पास फ़ोन नहीं है तो वो ऑनलाइन पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, तो उनकी पढ़ाई पूरी तरह से डिस्टर्ब हो गई है। तो अभी हमारा भी हॉस्टल बंद है, हम भी घर पे फ्री हैं, तो मैं और मेरी चाइल्डहुड फ्रेंड है पूर्णिमा, हम दोनों मिलके यहाँ पे बच्चों को पढ़ा रहे हैं। निःशुल्क है ये और यहाँ पे हमने ऐसा कुछ नहीं बनाया कि गरीब बच्चे अगर अमीर भी आते हैं, वो बच्चा है तो हम पढ़ाएंगे उसको और हम सिर्फ पढ़ाते ही नहीं हैं, योगा सिखाते हैं, सेल्फ डिफेंस सिखाते हैं, इंग्लिश बोलना सिखाते हैं, फिर दैनिक जीवन में जो भी चीज़ें ज़रूरी हैं वो सारी चीज़ें हम सिखाते हैं।
मिर्जापुर से अजय दुबे की रिपोर्ट।